बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। अगर आपके इन मौसमों में खासकर प्रेगनेंसी का पता कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है, वो इसलिए भी क्योंकि अक्सर इन मौसम में लोग ये सारे सिम्टम्स से गुज़र रहे होते हैं। तो क्या होता है ना कि इस वजह से अगर कुछ प्रॉब्लम हो भी रही है तो वो नेचुरली मान लेते हैं कि ये वेदर के कारण हो रहा है। अब वेदर के कारण भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में भी ये सारी चीज़ें होती हैं। खास करके हम पहले वन बाय वन जानेंगे कि प्रेगनेंसी में लक्षण क्या-क्या दिखते हैं। तो अक्सर महिलाओं को कब्ज की प्रॉब्लम रहती है। जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसका सीधा असर जो है डाइजेशन पे पड़ता है और इस वजह से कब्ज की प्रॉब्लम अक्सर महिलाओं को रहती ही रहती है। वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम रहती है, शरीर में सूजन की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी अगर शरीर में सूजन की प्रॉब्लम हो रही है, खासकर कहाँ पे दिखेगा तो वो आपके पैरों में दिख सकता है, हाथों में दिख सकता है, फेस पे दिख सकता है। इन सब जगहों पे सूजन की प्रॉब्लम आपको दिख सकती है प्रेगनेंसी में। कई महिलाओं के पेट के नीचे हिस्से में भारीपन जैसा महसूस होने लगता है। वो किस लिए? तो वो आपको पता है एम्ब्रियो की वजह से और इस वजह से कब्ज की वजह से भी होता है। कब्ज की वजह से प्रेगनेंसी के कारण भारीपन महसूस होता है। कई महिलाओं के पैरों में दर्द शुरू के दिनों में बना रहता है, जिसे हम कहते हैं पाँव भारी होना या फिर पाँव उठने में प्रॉब्लम होना, हल्की सी हेवीनेस फील होती है। कई महिलाओं को ऐसा भी फील होता है कि स्किन काफ़ी ड्राई हो गई है, बहुत ज़्यादा सूख जाता है, चेहरे ड्राई पड़ने लगते हैं। कुछ अगर बोलती है तो मुंह से काफ़ी थूके बनना शुरू हो जाता है या मुंह बहुत जल्दी सूखने लगता है, लिप्स जो है वो आपको सूखने शुरू हो जाएंगे। ये सारे जो प्रॉब्लम्स है वो प्रेगनेंसी में दिखने लगते हैं। ब्रेस्ट में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, जैसे कि शुरू के दिनों में ऐसा लगेगा कि ब्रेस्ट में गांठें बन गई हैं, लेकिन ये हार्मोनल चेंजेस की वजह से होता है। काफ़ी अनकंफर्टेबल फील होने लगती हैं महिलाएं। निपल्स में काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है, बिल्कुल ऐसा लगे कि अगर निपल्स में हल्की सी भी कुछ टचमेंट हो गई तो बहुत ज़्यादा पेन महसूस होता है। ये भी हार्मोनल चेंजेस की वजह से ही होता है। खासकर सेंसिटिविटी कह ले बहुत ज़्यादा बना रहता है, बहुत संवेदनशील हो जाता है वो एरिया और टच भी नहीं किया जा पाता है। तो ये सारा कुछ जो है प्रेगनेंसी में एक नॉर्मल से सिम्टम्स के तौर पे गिना जाता है। यूरिन बार बार जाना या फिर यूरिन एरिया में जलन की प्रॉब्लम होना, इचिंग की प्रॉब्लम होने लगना, खासकर कई महिलाओं को अगर कब्ज नहीं हो रहा है तो लूज़ मोशन होना शुरू हो जाता है, हेयर फॉल होने लगते हैं, बाल काफ़ी ड्राई पड़ने लगते हैं, काफ़ी ऐसा लगेगा कि शैम्पू किया है आपने बहुत ज़्यादा ड्राई पड़ रहे हैं, स्कैल्प ड्राई पड़ने लगते हैं, रूसियाँ होने लगती हैं कई महिलाओं को तो प्रेगनेंसी की वजह से।
तो ये जो होते हैं ना, नाखून टूटने लगना या फिर पैरों के एरियो में दर्द होना, घुटनों में दर्द कई महिलाओं को आना शुरू हो जाता है, ये सारा कुछ प्रेगनेंसी की वजह से होता है। वेदर चेंजेस की वजह से सर्दी, खांसी, फीवर की प्रॉब्लम बार बार लगना, इम्यूनिटी कम होने की वजह से प्रेगनेंसी में, तो ये सारा कुछ ही प्रेग्नेंट होने के बाद एक नॉर्मल से सिम्टम्स पे तौर पे गिना जाता है, लेकिन ये होता है प्रेगनेंसी के लक्षण काफ़ी कष्टदायक। जाते जाते वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।